इन्टजार करेगा परेश्ट केज इफ थ्री नहीं रही प्रायोरिटी यश चाहते हैं आगे बढ़ना हर इन्सान चाहता है कि उसकी जिन्दगी में कोई ऐसा पड़ाव आए जो उसकी जिन्दगी को पूरी तरह से बदल दे यही वज़ा है कि जब भी हमारे साथ कुछ ऐसा होता है जो कि काफी एक खुशी की वज़ा होती है तो हम उसे बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं लेकिन समय के साथ सब कुछ बदल जाता है जो चीज़ें हमें पहले बहुत ज्यादा पसंद थी वो आगे के समय में हमें इतनी इंपॉर्टन नहीं लगती है और यही वज़े है कि आज के समय के साथ सब के खाईशे भी बदल जाती है हमारी ओडियंस ऐसे ही ओडियंस है जो जब किसी भी फिल्म या किसे भी आक्टर को प्यार देती है तो उसे भरपूर प्यार देती है ऐसे में वो जब हमारी ओडियन्स को केज़िव फिल्म पसंद आ जाती है तो वो उस फिल्म के आक्टर का और भी ज़्यादा देखना चाहती है और ये प्यास बुजाने के लिए कभी-कभी उन्हें करना पड़ता है थोड़ा वेट आज हम बात कर रहे हैं केज फिल्म फिल्मों ने बॉक्स आफिस पर धमार मचा दिया था रॉकी भाई के किर्दार को फैंस ने देखना ज्यादा पसंद किया कि वो अब इस फिल्म फिल्म की तीसरे फिल्म की मांग कर रहे हैं लेकिन देखने वाली बात यह है कि इस film के अक्टर यानि की यश और डिर्टर प्रशान्थ ने इस फ्रैंचाइजी की लीड अक्टर यश और फिल्म के डिर्टर प्रशान्थ ने इस film को आगे बढ़ाने में थोड़ा समय लगाया है इसकी बड़ी वज़ा यह है कि आने वाले समय में प्रशांद जो कि सालार जैसी बड़े फिल्म में बिजी है वह यश भी और फिल्म में साइन कर चुके हैं और ऐसे में वो अपने करियर को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इस समय उनकी प्रशांद ने यह जरूर कहा कि वो इस कहानी को आगे बढ़ाना चाहते हैं और इन दोनों पहली दो फिल्मों के बीच में भी काफी बड़ा गैप देखने को मिला है कि आगे आने वाले फिल्म के के ही आगे बढ़ता है और लगता है कि प्रशांत और यश्च दोनों का ही समय चल रहा है वो अपने करियर को आगे बढ़ाने के लिए पूरी महनत कर रहे हैं अब देखने वाली बात ये होगी कि उनके करियर को आगे बढ़ाने के उनके प्लान में क्या केजिव 3 होगी शा कि केजिफ के लिए फैंस को करना पड़ेगा दो से ज्यादा सालों तक का इंतजार अब इसे के साथ मैं मंगीशा लेती हूं आप सबी से इजाज़त तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले और अपने मन पसंदीदा अक्टर्स और फिल्मों के बारे म लेटेस्ट खबरों के लिए चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले